हेलो दोस्तों, motherson sumi के बारे में वीडियो में बात करेंगे, डिटेल में बात करने वाले हैं, बिजनेस में क्या हो रहा है। अभी भी कमेंट सेक्शन में क्वेश्चंस आते रहते हैं, थोड़ा कंफ्यूजन है जो कॉर्पोरेट रीस्ट्रक्चरिंग हुई है, तो एक बार मैं आपको जल्दी से बता दूँ। अभी जो motherson sumi आप लिस्टेड कंपनी जो देख रहे हैं, जिसका स्टॉक प्राइस अभी गिरकर 136 तक आ गया है, वो एक्चुअली में कंपनी है S A M I L Samil Samvardhana Motherson International. अब ये जो कंपनी है, इसके जो बिजनेसेस जो है उसके बारे में मैं आपको थोड़ी देर के बाद बताऊंगा, जो wiring harness और जो दूसरे ग्लोबल लेवल के जो बिजनेस है वो है। तो अभी आप जो motherson sumi के नाम से जो स्टॉक देख रहे हैं वो S A M I L करके ये बिजनेस है दोस्तों, तो वो आपको 136 में मिल रहा है। दूसरा बिजनेस जो है जो डीमर्ज हुआ है वो है इंडिया का, मतलब भारत का wiring harness का बिजनेस, जिसका नाम है motherson sumi wiring India limited, और इसकी मार्च के महीने में लिस्टिंग भी होने की संभावना है। तो अगर आपके पास जो भी, जो भी जनवरी में रिकॉर्ड डेट थी उससे उसके पहले जो motherson sumi का एक शेयर था, तो आपको उस हिसाब से M S W I L का शेयर मिलेगा। तो M S W I L की जब हम बात कर रहे हैं तो मार्च में लिस्टिंग की संभावना है, तो इसीलिए अभी हम यहां पर S A M I L, Samil और M S W I L दोनों बिजनेस को अलग से हम लोग देखेंगे। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर रेवेन्यू जो है सैमिल का 14% हुआ है। सैमिल मतलब motherson sumi जो कि लिस्टेड है, तो बार-बार मैं ये बता रहा हूं ताकि कंफ्यूजन ना हो। 61% पैट बढ़ा है क्वार्टर ऑन क्वार्टर। जब हम motherson sumi wiring की जो बात कर रहे हैं, जिसकी लिस्टिंग होने वाली है आ, आ, कुछ दिनों में, मार्च के महीने में एक्सपेक्टेड है, तो revenue 4% क्वार्टर ऑन क्वार्टर उनका बढ़ा है और 16% यहां पर प्रॉफिट्स बढ़ा है। तो जल्दी ही आपको motherson sumi जो नाम है वो ट्रेड होती हुई सैमिल के नाम से दिखाई देगी, तो वो कुछ अप्रूवल्स बाकी है तो उसके बाद होंगे। अगर आपके पास motherson sumi के एक शेयर है तो आपको जो M S W I L है, जो वायर, wiring harness का, तो उसकी जिसकी लिस्टिंग होने वाली है तो उसके एक शेयर आपको मिलेंगे, लेकिन वो जनवरी की डेट थी, तो वो वाले जो पुराने वीडियोस हैं आप वहां पर रेफर कर सकते हैं। तो लिस्टिंग पर भी बहुत नजर रहेगी कि लिस्टिंग क्या भाव में हो सकती है। आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज ने जैसे 70 रुपए के आसपास की लिस्टिंग एक्सपेक्ट की है, आ, लेकिन मैं अलग-अलग फोरम्स में अलग-अलग जगह पे मैंने देखा है कि 50 से 70 रुपए के बीच में एस्टिमेट्स हैं। तो एक तरीके से आप सोच सकते हैं 136 प्लस जो भी लिस्टिंग प्राइस रहेगा वो एक्चुअली में आपके जो पुराने जो motherson sumi है उसके शेयर की वैल्यू रहेगी। तो फिलहाल तो सैमिल ही ट्रेड कर रहा है, उसको आपको ध्यान में रखना है। अब यहां पर motherson sumi ग्लोबल लेवल पर ऑटो एंसिलरी की कंपनी है, ग्लोबल लेवल पर पर्सनल व्हीकल का जो बिजनेस है वहां पर एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है। और यहाँ पर कुछ चैलेंजेस है। चैलेंजेस मतलब अभी हमने देखा जो वॉर जैसी सिचुएशन है, जियोपॉलिटिकल क्राइसिस है, तो जो रॉ मटेरियल्स है, खासकर जो एल्यूमिनियम हो गया, स्टील हो गया, उसके प्राइसेस बढ़ गए हैं, एनर्जी के प्राइसेस बढ़ गए हैं, गैस के प्राइस, क्रूड के प्राइस, तो इनके कारण से बिजनेस के जो मार्जिन है उन पर इफेक्ट पड़ सकता है। अभी सप्लाई लेवल पर भी आप देखिए सेमीकंडक्टर के भी ऑलरेडी चैलेंजेस रहे हैं, तो ये एक चीज है। दूसरा 45% यूरोप में एक्सपोजर है, कम हो रहा है लेकिन बड़ा है, और यूरोप अभी बिल्कुल एक तरीके से थोड़ा सा टर्मोइल में अभी हमको दिख रहा है। बट इलेक्ट्रिक व्हीकल पर आप पॉजिटिव है, इलेक्ट्रिक व्हीकल पर बड़ी अपॉर्चुनिटी Motherson sumi के पास है, जहाँ पर दुनिया के जो टॉप फाइव है, टॉप फाइव में से चार जो ग्लोबल है, जो मॉडल्स हैं, उनको ये सप्लाई करते हैं, जो उनके जो प्रोडक्ट्स हैं, तो ये आपको ध्यान में रखना है। अब जो मैं पहले बता रहा था आपको samil के बारे में, जो एक्चुअली में अभी ट्रेड कर रहा है, वो बिजनेस wiring harness का मेन बिजनेस है और मॉड्यूलर एंड पॉलीमर प्रोडक्ट्स का मेन बिजनेस है। तो इसके बारे में मैं आपको बता दूँ, 16,000 करोड़ का रेवेन्यू wiring harness का है और ये सब पर्सनल व्हीकल में इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट्स हैं, ये, ये सब कंपोनेंट्स हैं। In fact modules and polymer product 26,000 crore के, तो टोटल आप देख सकते हैं 54,000 करोड़ से ऊपर का रेवेन्यू है। एबिटा अगर आप देखेंगे तो अलग-अलग प्रोडक्ट्स के अलग-अलग मार्जिन है, 7% से 9% के बीच में एबिटा मार्जिन है। ये आप मार्जिन के बारे में बात कर रहे हैं। और प्रॉफिट्स के बारे में बात करेंगे तो टोटल 246 करोड़ का क्वार्टर थ्री में प्रॉफिट है, जो कि क्वार्टर टू में 217 करोड़ का था। एबिटा क्वार्टर टू में 1208 करोड़ का था, जो कि बढ़ के तेरह सौ तिरासी करोड़ हुआ है। तो हम देख रहे हैं quarter on quarter Motherson Sumi का परफॉर्मेंस जो है वो सुधर रहा है। आप रेवेन्यूज में भी देख सकते हैं ये सुधर रहा है, प्रॉफिट्स के भी चीजों में सुधर रहा है। आपको मैं अगर ओवरऑल डेटा दिखाऊं जल्दी से तो यहाँ पर क्वार्टर टू से क्वार्टर थ्री इंक्रीज हुआ है, बट क्वार्टर वन में अच्छा बिजनेस और हुआ था दोस्तों, तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज है। बाकी प्रॉफिट्स में अगर हम बात करते हैं तो प्रॉफिट मार्जिन अभी फिलहाल 1.4% है, जो कि हमेशा से इस बिजनेस में उतना ही रहा है। अब क्वार्टर टू में देखिए 1% का मार्जिन, क्वार्टर थ्री में 1.4% का मार्जिन, तो ये बिजनेस बहुत हाई मार्जिन वाला बिजनेस नहीं है, तो वो आपको ध्यान में रखना है। दूसरी Motherson sumi और हमेशा से उनका हाई डेट रहा है, तो डेट भी आप देखेंगे 8,739 करोड़ का है, तो डेट टू इक्विटी रेशियो भी अगर आप देखेंगे तो इसका 1 के आसपास ही है, तो डेट ज्यादा है, मार्जिन्स कम है, जो samil जो ऑलरेडी जो लिस्टेड कंपनी है उसके बारे में। तो जो पॉजिटिव्स हैं वो भी है, नेगेटिव्स वो भी है। नेगेटिव्स तो नहीं, अब ये बिजनेस ही इस तरीके से है कि डेट भी ज्यादा रहेगा और मार्जिन भी कम रहेगा। अब जो दूसरा बिजनेस है जिसकी लिस्टिंग मार्च में एक्सपेक्टेड है, Motherson sumi wiring, उसके बारे में बता दूँ, जिसकी हमने देखा ना 50 से 70 रुपीज के बीच में कयास लगा जा रहे हैं कि उसके आसपास लिस्टिंग हो सकती है। तो क्वार्टर थ्री में एबिटा आप देख सकते हैं 208 करोड़ का है और इसके मार्जिन इनफैक्ट ज्यादा है, 14% के मार्जिन है। प्रॉफिट मार्जिन इसके 9% है। उस बिजनेस के मार्जिन वन, 1.4% के आसपास थे, इसके मार्जिन स्ट्रांग है। 132 करोड़ का क्वार्टर वन में आप देखेंगे तो 61 करोड़ का प्रॉफिट था, फिर 114 करोड़ और क्वार्टर थ्री में 132 करोड़, नौ महीनों में 307 करोड़ का प्रॉफिट, जो कि पिछले फाइनेंशियल ईयर को ऑलरेडी सरपास कर चुका है। पिछले फाइनेंशियल ईयर में 254 करोड़ का प्रॉफिट था। तो ये सब कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं। डेट भी आप देखेंगे तो यहाँ पर 14 करोड़ के आसपास यहाँ पर आपको डेट भी देखने को मिलेगा। तो ये सब कुछ इंपॉर्टेंट नंबर्स रहे हैं। बट इमीडिएट जो जो इन्वेस्टर्स को जो कंसर्न कर रहा है वो ये कि ये demerger के बाद क्या हो रहा है। तो जल्दी से रिपीट कर दूं, नाम चेंज होगा Motherson sumi का एस एम I L करके, Motherson sumi wiring जो है उसकी सेपरेट लिस्टिंग होगी। तो ये सब चीजें होगी और फिर उस, उनको तो आप ध्यान में रखिए, लेकिन उसके बाद आप जो बिजनेस है उसके बारे में भी आप देखते रहिए कि क्या आपको लगता है कि जो लो मार्जिन वाला जो बिजनेस है, डेट वाला बिजनेस है, अच्छा कर पाएगा, वो आप देख रहे हैं, या फिर इलेक्ट्रिक व्हीकल में अपॉर्चुनिटी देख रहे हैं, ग्लोबल लेवल में पर्सनल व्हीकल में एक इंडियन कंपनी है, यहाँ पर एक ग्लोबल लेवल की अपॉर्चुनिटी को लेकर आप उत्साहित है, पॉजिटिव है, आप जरूर बताइए कमेंट सेक्शन में। आ, मुझे मैंने यहाँ पर डेटा के द्वारा बहुत सारी चीज़ों को बताने की कोशिश की, उम्मीद है आपको वैल्यू मिली होगी। आपके समय के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much दोस्तों, thank you.